Hello friends, a very warm welcome to BodhisattvaPCS। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त अमरेंद्र तिवारी। आज का वीडियो लेक्चर उन सारे एस्पिरेंट्स के लिए है जो कई सालों से प्रिपरेशन कर रहे हैं, चार पाँच सालों से फुल समर्पण के बावजूद भी उनको उनकी मनचाही सफलता, चाहे bpsc का एग्जाम हो या अन्य कोई एग्जाम हो, उसमें नहीं प्राप्त हो पा रही है। साथ में उन सारे नए एस्पिरेंट्स के लिए भी यह वीडियो लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो शुरुआती दौर में मार्केट के द्वारा मिसगाइड हो जाते हैं और अपना एनर्जी वेस्ट करके असफलता का स्वाद उनको चखने को मिलता है। माय डियर फ्रेंड, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस पूरे सेशन में हम पांच ऐसे प्रश्नों को डिकोड करने वाले हैं जिन पांच प्रश्नों को सारे एस्पिरेंट्स को वाइल प्रिपरेशन पूछना चाहिए अपने आप से और उनका रियलिस्टिक आंसर प्राप्त करके उसमें सुधार करके आगे बढ़ना चाहिए। यदि इन पांचों प्रश्नों को आप अपने आप से पूछते हो और इसका रियलिस्टिक उत्तर आप खुद से प्राप्त कर लेते हो और उसमें सुधार करते हो तो निसंदेह आने वाले कुछ समय में सफलता आपकी कदम जरूर चूमेगी। माय डियर फ्रेंड, चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, if you are new at my channel then subscribe the channel and hit the bell icon for all the notification. My dear friend, देखिए, बहुत आप रियल में मुझे पूर्ण विश्वास है बिहार की धरती में इतना समर्पण है, इतना तर्पण है, इतना मेहनत है कि आप सब जो है मेहनत कश इंसान हो और पूरा समर्पण के साथ bpsc को अपना समय डिवोट कर रहे हो। बावजूद इसके आपको असफलता शुरुआती दौर में या कई सालों से आपको मिलती है। ऐसा क्यों होता है? यदि आपके साथ ऐसा घटित हो रहा है तो पहला प्रश्न आपके दिमाग में ये उठना चाहिए कि क्या मेरा जो टाइम टेबल है वह रियलिस्टिक है? रियलिस्टिक अप्रोच पे मैंने टाइम टेबल बनाया है, वास्तविक टाइम टेबल है। देखिए, कई सारे एस्पिरेंट्स ऐसे होते हैं ना, दस दस घंटे का टाइम टेबल बनाते हैं। हमारे जो पेड क्लासेस से जुड़े जुड़े हुए स्टूडेंट्स हैं वो कहते हैं कि सर मैं तेरह घंटा चौदह घंटा लाइब्रेरी में बैठ रहा हूं। तो देखिए, मैंने शुरुआत में ही बताया था एक्टिव लर्निंग कुछ और होता है, पैसिव लर्निंग कुछ और होता है। एक्टिव लर्निंग में आप दिन में पाँच से छः घंटे से ज़्यादा पढ़ाई नहीं कर पा कर पा सकते हो और यह रियलिस्टिक बात है यह, ठीक है। एक्टिव लर्निंग का मतलब कि जो आप पढ़ रहे हो उसका मनन कर रहे हो। देखिए, पढ़ना और मनन करना दोनों साथ में होना चाहिए। आप चौबीस घंटे पढ़ाई, चौबीस में चौबीस घंटे पढ़ाई करो और उसको कंज्यूम न करो, मनन न करो, तो वो पढ़ना आपका बेकार है। कहने का मतलब, मान लीजिएगा आप खूब पौष्टिक अन्न ग्रहण कर रहे हो और वह पौष्टिक अन्न जो है आपके पेट में न पचे और उसका पोषण आपके शरीर के अंग प्रत्यंग में प्रत्येक सेल्स तक न पहुंचे, तो वो जो सुपाच्य भोजन है या यूं कहिए कि जो पौष्टिक भोजन है वो उसका लेना जो है, उसका आहार ग्रहण करना आपके लिए कोई मायने नहीं रखता। तो इसीलिए आप हमेशा अपने टाइम टेबल को रियलिस्टिक अप्रोच के साथ बनाइए, इसको ब्रेक कीजिए। एक एक घंटे का टाइम स्पैन में जो है आप रखिए कि एक घंटे मुझे पढ़ना है और दस पंद्रह मिनट जो है मुझे अपने आप को समय देना है, एंजॉय करना है, पावर नैप लेना है, म्यूजिक सुनना है, चाहे एग्जाम हो या ना हो, ठीक है। हमेशा यही प्रिपरेशन आपका चलते रहना चाहिए, तब कूल माइंड रहता है और कंसंट्रेशन जो है आपका अधिक बना रहता है, ठीक है। सबको पता होता है लेकिन लोग करते नहीं हैं। टाइम टेबल खूब बनाएंगे दस से पंद्रह घंटे का और अंततोगत्वा पता चले कि एक दो दिन तो फॉलो कर भी लेते हैं और आने वाले समय में कुछ दिनों में एग्जॉस्ट हो जाते हैं और वो फॉलो अप नहीं हो पाता है। तो देखिए, फॉलो अप ना होना, फिर से उसमें सुधार करना, आगे बढ़ना, ये दूसरी चीज़ है। लेकिन जब आप आ, मतलब अनरियलिस्टिक टाइम टेबल बनाते हो ना और उसको फुलफिल नहीं कर पा कर पाते हो तो आपका मनोबल गिर जाता है, आप गिल्टी फील करते हो। बहुत बड़ी साइकोलॉजी है, इस बात को समझना। जब आप गिल्टी फील करोगे ना तो आपका परफॉर्मेंस भी गिर जाएगा और आप डीमोटिवेट हो जाओगे कि मैं पढ़िए नहीं पा रहा हूं। तो छोटा छोटा पाँच घंटे, छः घंटे, सात घंटे का टाइम स्पैम का जो है टाइम टेबल रूटीन बनाओ और स्लॉट में बांट के पढ़ो। मॉर्निंग में बांट लो, मॉर्निंग का एक सेशन बना लो, मॉर्निंग के बाद जो है आप ये कर लो कि दोपहर में मुझे खाना खाना है और एक दो घंटे खूब गहरी निंद्रा लेना है, उसके बाद उठो, फिर दोपहर का और इवनिंग का स्लॉट बना लो, फिर रात का रात का स्लॉट बना लो, तीन तीन घंटे का स्लॉट बना लो, नौ घंटे आप काफी मोर देन इनफ है, ठीक है। या दो दो घंटे का स्लॉट बना लो, जो जैसे भी आपकी क्षमता है। कोई जरूरी नहीं है कि जो नौ घंटा पढ़ता है, दस घंटा पढ़ता है, सिलेक्शन उसी का होगा। कभी कभी आप देखते हो पांच घंटे पढ़ने वाले या चार घंटे पढ़ने वाले स्टूडेंट्स का भी सिलेक्शन हो जाता है। क्यों? क्योंकि कंटिन्यूटी होती है उनके पढ़ाई में, उनके पाठ्यक्रम का जो भी उनका सिलेबस है डेली का जो निर्धारित करते हैं वो फुलफिल करते हैं, मोरल उनका बूस्ट होता है और जो पढ़ते हैं उसका मनन करते हैं। तो ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आई होप कि मैंने डिकोड कर दिया, क्या मेरा टाइम टेबल वास्तविक है, ये पूछना जो है काफी अनिवार्यता है। फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से ये पहला क्वेश्चन है। दूसरा प्रश्न है कि क्या मैं वास्तव में प्रतिबद्ध हूं, मतलब जो कुछ भी मैं कर रहा हूं, जितना समर्पण bpsc को क्रैक करने के लिए चाहिए, जितना समर्पण आईएएस को क्रैक करने के लिए चाहिए, क्या इतना समर्पण मेरे पास है? क्या मैं सारी चीजें अपना डिवोट कर सकता हूं इसके लिए, अपना समय, अपना पैसा, अपनी जवानी, अपनी मानसिकता, सब कुछ इसमें लगा रहा हूं? तो यदि आपका उत्तर हाँ में मिल रहा है तो आप समझना कि आप पूर्ण रूप से प्रतिबद्ध हो। अगर इसमें एक भी क्वेश्चंस का उत्तर ना में मिल रहा है तो कहने का मतलब आप पूर्ण रूप से समर्पित नहीं हो, प्रतिबद्ध नहीं हो bpsc के लिए। होता यही है माय डियर फ्रेंड, हम क्या कहते हैं ना, चीजों को इग्नोर करना हमें ज्यादा अच्छा लगता है, प्रोकास्टिनेट करना ज्यादा अच्छा लगता है कि चलो अब बाद में हम उत्तर पूछ लेंगे, लेकिन अभी ठहर जाओ, रुक जाओ, आज मत पढ़ो, दिन भर ये मनन करो, और जब सारी चीजों का उत्तर आपको मिल जाए, मैं तो बता रहा हूं कि ये, ये प्रश्न पूछना है आपको, इसको इसको डिकोड करना है ऐसे प्रश्नों को, यदि सारा उत्तर हाँ और ना में मिल रहा है तो देखो कहां पे हाँ करने की आवश्यकता है और कहां पे ना को, आ, हाँ को ना करने की आवश्यकता है, ठीक है। तो ये चीज सुधार करना काफी इंपॉर्टेंट है, प्रतिबद्धता बहुत ही अनिवार्य है माय डियर फ्रेंड, ठीक है, ये चीज भी ध्यान में रखना। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है, क्या मुझ पर हतोत्साहित करने वालों का, ऐसे लोगों का प्रभाव अधिक है? ये प्रश्न पूछना अत्यंत ही नितांत ही आवश्यक है। होता क्या है, हम अपने आप को सोशलाइज करने के चक्कर में और सोशल प्रेजेंस को दिखाने के चक्कर में डिमोटिवेट करने वाले लोगों का कुप्रभाव जो है हमने हम अपने ऊपर झेलते रहते हैं और उसके नीचे दबे रहते हैं, डीमोटिवेट होते रहते हैं। होता क्या है कि जब आप अपने आप को सोशलाइज करते हो ना और लोगों को पता चलता है कि आप आईएएस का प्रिपरेशन कर रहे हो, स्टेट पीसीएस का प्रिपरेशन कर रहे हो या कुछ और करने की कोशिश कर रहे हो, तो लोग कहते क्या है कि अरे भैया फलाना का लड़का इतना होशियार था, उससे हो ही नहीं पाया, तुमसे क्या हो पाएगा, तुम तो मीडियोकर स्टूडेंट रहे हो, फिफ्टी परसेंट आया या सिक्सटी परसेंट के बराबर आया है, फलाना अस्सी पचासी परसेंट नब्बे परसेंट लाने वाला स्टूडेंट सा नहीं हो पाया। तो ऐसे लोगों से बच के रहिए। ये अपने जीवन में खुद कोई उपलब्धि नहीं हासिल किए होते हैं और आपको डीमोटिवेट करने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिल जाएंगे जो आईएएस बनते हैं, वो तो भैया वो जन्मजात ही बहुत तेज होते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। एक से दो परसेंट लोग ऐसे होते हैं, बाकी सब लोग जो है निन्यानवे परसेंट लोग, अंठानवे परसेंट लोग, विश्वास कीजिए माय डियर फ्रेंड, अपने मेहनत के बदौलत, अपने समर्पण के बदौलत, अपने प्रतिबद्धता के बदौलत, अपने तर्पण के बदौलत आईएएस और पीसीएस बनते हैं माय डियर फ्रेंड। तो इस चीज को ध्यान में रखना। बहुत लोग ऐसे मिल जाएंगे कि भैया आप ये मत करो, कुछ और कर लो, तुम्हारे एज का लड़का इतना पैसा कमा रहा है, उसको फलाना कंपनी में प्राइवेट सेक्टर में जो है अठारह लाख का जो है पैकेज मिल रहा है। तो ये सारी चीजें आपको डीमोटिवेट करने के लिए आ, कही जाती हैं, ठीक है। या बहुत लोग जेलस के भावना से भी आपको डिमोटिवेट करने की कोशिश करते हैं। तो सोशल गैदरिंग से बचो और ऐसे लोगों को किक आउट करो, ठीक है। ये harsh word, I am using harsh word, but ये किक आउट करना काफी आवश्यक है। देखिए इसमें जो है ना, आप महत्वाकांक्षा के खेल में ये सारी चीजें होनी चाहिए और ये इसमें बहुत ज्यादा कंपटीशन है, एक नंबर से आपका रह जाता है, पॉइंट नंबर से आपका रह जाता है, तो ये बहुत ही दुखद होता है। इतने लाखों प्रयासों के बावजूद, लाखों रुपया साल भर खर्च करने के बावजूद, अपनी जवानी, अपनी आ, सब कुछ ऊर्जा खर्च करने के बावजूद जो है आपके माता पिता इस आशा में उनकी आंखें बूढ़ी हो रही हैं कि एक दिन लड़का मेरा आईएएस पीसीएस बन के लौटेगा, और आप जो है एक नंबर आधे नंबर से रह जाते हो। क्यों रह जाते हो? आप सब कुछ सही है, लेकिन कोई एक डिमोटिवेटर आके कैटलिस्ट का काम करता है जो डिमोटिवेशन का रिएक्शन ज्यादा कराता है आपके मस्तिष्क में। ऐसे जो रिएक्टेंट हैं या कैटलिस्ट हैं उनको झापड़ मार के अपने उससे बाहर निकालो। झापड़ मारना इन द सेंस हिंसा के तौर पे मैं नहीं कर रहा हूं, उनको इग्नोर करना सीखो, उनसे कनेक्शन तोड़ दो, काट दो। देखिए सोशलाइज होना, आपको एक दो साल सोशलाइज यदि अपने आप को नहीं करते हो तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ऑब्वियस सोशल से एकदम आउटकास्ट नहीं होना है समाज से, लेकिन तो ऐसे लोगों से के साथ रहो जो आपको मोटिवेट करते हैं। देखिए एक कहा जाता है ना, तब आप कहोगे कि भाई ऐसा या भैया बड़े भैया ये निंदक निवरे राखी आंगन कुटी छवा ये वाला का है। तो देखिए ये ना आलोचनात्मक या आपकी व्यक्तित्व की कोई आलोचनात्मक टिप्पणी करता है उस पर या आलोचनात्मक एग्जामिन करता है, वो दूसरी चीज है। वो बताएगा कि देखो ये गलतियां हैं, इसमें सुधार करो।
ठीक है ना, ये दूसरी बात हो गई। और इसका जो निगेटिव पक्ष है कि भाई ये तुम तो एकदम से कबाड़ा हो, तुमसे कुछ हो ही नहीं पाएगा, तुम ये इतनी बड़ी बड़ी गलतियां कर रहे हो, कोई चांस नहीं है, कुछ भी नहीं है। दूसरा आदमी देखो ये गलती कर रहे हो तुम, इसमें सुधार करो, इस वे में जाओगे तो ये गलतियां तुमसे नहीं होंगी, ये दूसरा पक्ष हो गया, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में रखो, ठीक है। और अपने आप को ज्यादा नाइस गाई बनने वाला जमाना चला गया, नाइस गाई नहीं बनते हैं, ठीक है। भगवान श्री कृष्ण ने पूरे गीता के सार में यही कहा है कि भाई नाइस गाई बनने से तुम युद्ध जीत ही नहीं पाओगे, ठीक है ना। इस चीज को समझ, समझो, ठीक है। और हाईली कंपटीशन, जब गला काट कंपटीशन होना तो नाइस गाई ऑब्वियस बनना नहीं है। आपको पता चले कि आपका एग्जाम है एक सप्ताह पहले और आपके पुराने कोई रिश्तेदार आ रहे हैं या कोई अपने रिश्तेदार आ रहे हैं, मामा आ रहे हैं, फूफा आ रहे हैं, उनको मना कर दो भैया नहीं, ये मामा फूफा जब तुम असफल हो, होगे ना तो यही कटाक्ष करने वाले सबसे अधिक होंगे, अपने निजी लोग ही सबसे अधिक होंगे, तुम्हारे माता पिता को कटाक्ष करेंगे। हम तो कहत रही कि पैसा मत द बबुआ के, जाके उड़ावत होई, खेलत होई, एग्जाम देत होई, मतलब ऐसे कुछ निगेटिव चीजें कहते हैं, मतलब ऐसे कहते हैं, माफ कीजिएगा, मतलब लोग ऐसे कहते हैं, ये रियलिस्टिक है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में रखो, ठीक है, चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, ठीक है, इस चीज को ध्यान में रखो मेरे प्यारे भाइयों एवं बहनों, नितांत ही जरूरी है। अपने आप को आइसोलेट करो और आइसोलेशन में अपने आप से इन सारे प्रश्नों को पूछते रहो और प्रिपरेशन करते रहो, डेली ट्रैकिंग करो अपने प्रिपरेशन का, कितना अचीवमेंट करा एक दिन में। चौथा प्रश्न है, काफी इंपॉर्टेंट है, क्या मैं वास्तव में सफलता की तैयारी कर रहा हूं? क्या मैं वास्तव में सफलता के लिए तैयार हूं, सफलता की तैयारी कर रहा हूं? अब इसको कैसे ट्रैक करोगे? डेली ट्रैक करोगे। एक तो आपका रियलिस्टिक यहाँ पे जो टाइम टेबल यदि वास्तविक अवास्तविक है तो उसे वास्तविक बनाओगे। वास्तविक कैसे बनाओगे कि जो टाइम, जो आपकी क्षमता है उस क्षमता के अनुसार बनाया, छह घंटे क्षमता है तो छह घंटे के हिसाब से बनाओ और उसको डेली कवर कर रहे हो, ठीक है। अब इसको क्या करा कि आपने पांच दिन कवर करा, सप्ताह में दो दिन गोल गोल मार दिया, तो इसमें कंटिन्यूटी रही ही नहीं, ठीक है। आ, तो इससे होगा क्या, आप सफलता की पूरी तैयारी नहीं कर रहे हो। तो इसके लिए आप एक डायरी मेंटेन करो, एक छोटा सा नोटबुक मेंटेन करो और उसमें लिखो, उसमें टिक मार्क लगाओ, टू डू लिस्ट बनाओ कि आज मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, ये ये सब्जेक्ट पढ़ना है, इतना देर व्यायाम करना है, इतना देर जो है मेडिटेशन करना है। और सफलता की तैयारी करने का मतलब क्या, एक आपको केवल पढ़ना ही नहीं है, अपने आप को फिट रखना है। बहुत सारे एस्पिरेंट्स में बहनें कॉल कर रही हैं, भाई लोग कॉल कर रहे हैं, सर मैं बीमार पड़ गया हूं, दो तीन दिनों से लेक्चर अटेंड नहीं कर पा रहा हूं, pdf नहीं पढ़ पा रहा हूं। तो क्या होगा जब आप एग्जामिनेशन के इस फेज में, अब दो महीना एग्जाम है सिक्सटी नाइन प्री का लगभग, अब इसमें आप गड़बड़ करोगे, बीमार पड़ जाओगे पांच छह दिन, तो ये चीजें जो है तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल पैदा कर सकती हैं, ठीक है। ऑब्वियस आपकी अदम इच्छा शक्ति है तो इस पांच दिन को कवर कर सकते हो, पांच दिन और दस दस, जब पांच घंटा पढ़ते थे वो दस दस घंटा पढ़ के। लेकिन एग्जाम में के दौरान जब आपका हेल्थ डाउन होगा ना तो ये चीज़ें आपको डिमोटिवेट करती हैं। तो किसी भी तरीके से डिमोटिवेट ना हो, इसके लिए आवश्यक है पढ़ाई पे ध्यान दो, खान पान पे सुपाच्य भोजन करो, प्रोटीनियस भोजन करो, लैमसी खाओ, मतलब विटामिन सी वाला एक संतरा मौसमी जो कुछ भी मिलता है उसको लेके खाओ। आजकल आम का सीजन अब खत्म हो रहा है, लेकिन आम का सीजन खाओ, सब विटामिन लगभग उसमें पाए जाते हैं, विटामिन ए विटामिन सी वगैरह प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, तो उसको पानी में गला के ठंडा उसका तासीर कर दो, फिर उसे खाओ, ठीक है। ये चीजें बहुत ही आवश्यक है। मेडिटेशन करो पाँच से दस मिनट, एक्सरसाइज करो, ताकि आप इंटरनली रूप से भी स्ट्रांग रहो, बाह्य रूप से भी स्ट्रांग रहो मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। और डेली अपने प्रोग्रेस को ट्रैक करो। यदि आप एक दिन सफल होगे, दूसरे दिन सफल होगे, अपना जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है ना, आप यदि उसमें प्रोग्रेसिव है, ये ग्राफ ऐसे जा रहा है, ये ग्राफ ना ऐसे जा रहा है, मान लीजिए एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस, और ये ग्राफ ऐसे जा रहा है, तो इसका मतलब आप प्रोग्रेस कर रहे हो, सफलता आपकी कदम चूमने वाली है माय डियर फ्रेंड। तो इसलिए इसको ट्रैक करना जो है काफी इंपॉर्टेंट है, क्या मैं वास्तव में सफलता की तैयारी कर रहा हूं। पांचवा प्रश्न है, ये बहुत ही रियलिस्टिक प्रश्न है माय डियर फ्रेंड, और जीवन का सत्य है। जीवन की सत्य क्या है? मृत्यु है। अंतिम अंतिम सत्य मृत्यु है, जो जन्म लिया उसको मरना ही है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि आप अथाह परिश्रम करते हो, सब कुछ, ये चारों प्रश्नों का उत्तर आपके पक्ष में होता है, रियलिस्टिक अप्रोच अपना रहे हो, सब कुछ अपना रहे हो, और कभी-कभी इतना सब करने के बावजूद भी आपको जो है असफलता हाथ लगती है। तो क्या मैं असफल होने के लिए तैयार हूं? ये बहुत ही जरूरी है, ठीक है। यदि आप असफल हो तो अपने आप से पूछो, यदि आप मतलब रियलिस्टिक अप्रोच है ये सोचना कि मान लो मैं सफल हो जाऊं तो ये हो सकता है, लेकिन असफल हो जाऊं तो क्या मैं इसके लिए तैयार हूं? क्या मेरा जो एनर्जी, जो संसाधन, जो सब कुछ समय खर्चा होगा और असफलता का जो दंश अगर मुझे मिलता है तो क्या मैं उसको झेलने के लिए इतना स्ट्रांग हूं? ये भी पूछना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। कोई जरूरी नहीं है, मान लीजिए पांच हजार लोग एग्जाम में बैठते हैं, उसमें अंततोगत्वा होना कितना है, छह सात सौ का, लेकिन जब मान लीजिए एक हज़ार लोग इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है मतलब डेडिकेटेड हैं, सब कुछ है, परफेक्ट हैं, लेकिन पाँच छः सौ का होता है, चार पाँच सौ मतलब तीन चार सौ उसमें आउट हो जाते हैं एक नंबरों से, डेढ़ नंबरों से। तो आपको ये भी पूछना चाहिए कि क्या इस सिचुएशन में मैं क्या करूंगा। तो यहीं पे प्लान बी वाला सिचुएशन आता है। आप पहले ही से सब कुछ प्रक्रिया बना के रखो, ठीक है, तब तक जब तक जो है इन चारों प्रश्नों का उत्तर आपके पक्ष में आता है, ठीक है। अगर इतना प्रयास किए तो होगा क्या कि खूब प्रयास करने के बावजूद जो है यदि आपको असफलता भी मिलती है ना, तो वो असफलता नहीं कही जाती है, वो वीर गति कही जाती है माय डियर फ्रेंड, ठीक है। रणभूमि में मरने वाले जो रणभू रणभूमि में मरने वाले जो योद्धा होते हैं ना, वो वीर गति को प्राप्त करते हैं, उनकी मृत्यु नहीं होती है माय डियर फ्रेंड। और इतिहास के पन्नों में उनका संघर्ष, उनका चरित्र हमेशा के लिए स्वर्ण अक्षरों में सुसज्जित हो जाता है और आने वाली पीढ़ियां उनके असफलता से भी इंस्पिरेशन लेती हैं। बस इतना ही। इस अप्रोच के साथ यदि आप प्रिपरेशन करते हो तो निसंदेह सफलता आपको जरूर आ, मिलेगी। बस इसी आशा के साथ कि आप जरूर सफल होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।